khalistaan यानी सिख समुदाय के लिए एक अलग देश बनाने की मांग। ये मांग आज की नहीं है, कई सालों पुरानी है, आज से चौरानबे साल पुरानी है। लेकिन दोस्तों, khalistaan की जो मांग है ना, ये पहले एक मांग थी, आंदोलन था, अब ये इसे आतंकवाद के तौर पर देखा जाता है। ये एक आतंकवाद, उग्रवाद के तौर पर इसे देखा जा रहा है। और कनाडा जैसे देश जो इसको सपोर्ट कर रहे हैं, ये आज से नहीं कर रहे हैं, ये भी 1980, 1970 के दशक से ही ऐसा कर रहे हैं। और कनाडा ही इसमें नहीं है, इसमें अमेरिका, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों ने भी khalistaan मूवमेंट को इनडायरेक्ट सपोर्ट किया है। और मैं इसके कई सारे एग्जाम्पल आपको बता सकता हूँ। लेकिन जो khalistaan बनाने की मांग है, सबसे पहले उन्नीस सौ उनतीस में जब देश का विभाजन नहीं हुआ था, जब हम स्वतंत्रता संग्राम की तरफ अग्रसर थे, उसी समय कांग्रेस के लाहौर सेशन में पहली बार ये आवाज उठती है। जब नेहरू ने पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव रखा तो उसके साथ तीन और मांगे उठी। पहली मांग थी मोहम्मद अली जिन्ना के नेतृत्व में मुस्लिम लीग की कुछ मांगे थी, और दूसरा था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नेतृत्व में दलितों के लिए कुछ मांग रखना, और तीसरी मांग थी मास्टर तारा सिंह के नेतृत्व में सिख समुदाय के लिए khalistaan बनाने की मांग। सिख समुदाय की मांगों का समर्थन करने के लिए मास्टर तारा सिंह ने उस समय शिरोमणि अकाली दल का गठन किया था और सिख समुदाय का नेतृत्व कर रहे थे। लेकिन विभाजन तक किसी को नहीं पता था कि देश का विभाजन कब होगा और देश को आज़ादी कब मिलेगी। सारी चीजें एक फॉर्म में चल रही थी। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस में जब देश के बंटवारे का प्रावधान हुआ और रातों रात ये चीजें हुई और देश को आज़ादी देने की बात भी रातों रात ही हुई, तो उसी समय जो शिरोमणि अकाली दल था उसने सिख समुदाय के लिए khalistaan बनाने की मांग भी तेज कर दी। लेकिन उनको कुछ खास सफलता मिल नहीं सकी, क्योंकि सारे सिख उस समय भी khalistaan बनाने की मांग का समर्थन नहीं कर रहे थे और यही इस आंदोलन की असफलता का सबसे प्रमुख कारण रहा। विभाजन के बाद khalistaan बनाने की मांग बहुत तेज हो गई और इसका सबसे प्रमुख कारण यही था कि जैसे सिख धर्म के संस्थापक नानक का जन्मस्थान ननकाना साहब और कई पवित्र स्थल पाकिस्तान में चले गए। लेकिन विभाजन के बाद उन्नीस सौ छियासठ के समय में एक बार फिर ये मांग बहुत तेजी से उठती है और इसको पूरा करने के लिए भारत सरकार ने पंजाब प्रांत का गठन किया और पंजाब प्रांत जो बना वो कई जो क्षेत्र हैं उनको मिलाकर बना, जैसे हिमाचल, हरियाणा के कुछ क्षेत्रों को मिलाकर जहां पर सिख समुदाय ज्यादा रहता था उसे मिलाकर पंजाब प्रांत का गठन किया गया। और पंजाब प्रांत में अभी भी सिख समुदाय की बहुलता है, सिख समुदाय सबसे ज्यादा है और ये अभी भी लगभग सत्तावन परसेंट है और उस समय भी ये एक हाई परसेंटेज में हुआ करता था। उन्नीस सौ छियासठ के बाद सिख समुदाय को इसे कुछ राहत जरूर मिली कि हाँ, उनकी मांगों का कुछ न कुछ समर्थन मिला है। सिख समुदाय का नेतृत्व कर रही राजनीतिक पार्टी अकाली दल ने उन्नीस सौ छियासठ में अपने मांगों की एक सूची जारी की और उस सूची में सबसे प्रमुख प्रस्ताव था आनंदपुर साहब प्रस्ताव।
इस प्रस्ताव में पंजाब के कुछ क्षेत्रों में जहाँ सिख समुदाय ज़्यादा था, वहाँ के लिए एक अलग संविधान और एक अलग राज्य की मांग की गई। हालाँकि उस मांग में यह स्पष्ट था कि वो देश से अलग होने की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये मांग भारत की इंटरनल सिक्योरिटी के लिए बहुत बड़ा खतरा थी, क्योंकि उस समय भारत और पाकिस्तान के बीच कभी भी युद्ध जैसे हालात बन सकते थे। इसलिए देश की आंतरिक सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए आनंदपुर साहिब प्रस्ताव को पूर्ण रूप से खारिज कर दिया गया। कांग्रेस के लिए एक बड़ी चुनौती थी कि अकाली दल की मांग को कैसे अनदेखा किया जाए और इस प्रयास को पूरा करने के लिए कांग्रेस ने, खासकर संजय गांधी ने, वहाँ के एक धार्मिक उपदेशक जनरल सिंह भिंडरावाला को इंटरनल सपोर्ट किया और उन्होंने अकाली दल के विरोध में एक नया नेतृत्व खड़ा करने का प्रयास किया और उसमें वो सफल भी रहे। लेकिन 1973 आते आते जनरल सिंह भिंडरावाला को सिख समुदाय का एक बड़ा समर्थन मिलने लगा और इस समर्थन का लाभ उठाकर वो अकाली दल से जा मिला और अकाली दल से मिलने के साथ ही उसने एक सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया और इस सविनय अवज्ञा आंदोलन को नाम दिया गया धर्म युद्ध मोर्चा। और इस आंदोलन में भी एक प्रमुख मांग यही थी कि सिखों के लिए एक अलग देश बनाने की मांग। लेकिन इस नेतृत्व में इस बार सबसे खास बात यह थी कि सिख समुदाय अब इस बार खूब सपोर्ट कर रहा था जनरल सिंह भिंडरावाला को, क्योंकि उसने धार्मिक उपदेशों का प्रयोग किया, धार्मिक नारेबाजी की और इसी के साथ ही जनरल सिंह भिंडरावाला ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर के परिसर को अपना निवास स्थान बना लिया, अपने समर्थकों के साथ वहाँ इकट्ठा हो गए और सबसे बड़ी चुनौती बन गया भारत सरकार के लिए कि इसे कैसे काउंटर किया जाए, क्योंकि उस समय जो जनरल सिंह भिंडरावाला थे उनके नेतृत्व में ये एक उग्रवाद का रूप ले चुका था। और ये बात है उन्नीस सौ बयासी की। जनरल सिंह भिंडरावाला के द्वारा हिंदू धर्म के खिलाफ कई सारी कठोर बयानबाजी की गई और हिंदू धर्म ही नहीं, कई अन्य धर्मों के खिलाफ भी उसने इसी तरह का काम किया। और जब देश की सुरक्षा को बड़ा खतरा उत्पन्न हो गया तो तत्कालीन इंदिरा गांधी की सरकार ने इसे एक अलगाववादी आंदोलन घोषित कर दिया और इसे अलगाववाद के तौर पर रोकने का प्रयास किया और इसके लिए 1 जून उन्नीस सौ चौरासी को ऑपरेशन ब्लू स्टार लॉन्च किया गया। इस ऑपरेशन में एक बड़ी पुलिस फोर्स को स्वर्ण मंदिर के आसपास भेजा गया, जहाँ पर जनरल सिंह भिंडरावाला अपने समर्थकों के साथ उग्रवाद को अंजाम दे रहा था। फिर भिंडरावाला के समर्थकों ने पुलिस पर गोलियाँ चला दी और इसे रोकने के लिए पुलिस ने भी भिंडरावाले के समर्थकों पर गोलियाँ चलाई, जिसमें भिंडरावाले की भी जान चली गई और उनके कई समर्थकों की भी जान इस आंदोलन के दौरान चली गई। और यही सिख समुदाय के लिए एक बड़ी घटना के रूप में उभर कर आया, जिसे सिख समुदाय आज भी आहत रहता है, क्योंकि सिख समुदाय उस समय भिंडरावाला को एक धार्मिक उपदेशक के तौर पे देखता था। ऑपरेशन ब्लू स्टार जब इंडिया में लॉन्च किया गया और जब कठोर कार्रवाई शुरू हुई तो कई खालिस्तानी समर्थक कनाडा, ब्रिटेन, अमेरिका जैसे देशों में गए, वहीं से अपने आंदोलन को चलाने का प्रयास किया। लेकिन भिंडरावाले की मौत जब हुई तो सिख समुदाय को एक बड़ा धक्का लगा और इसका बदला लेने के लिए खालिस्तानी समर्थक जो कि कनाडा में रह रहे थे, उन्होंने कनाडा से मुंबई आ रही प्लेन को टारगेट किया और इस प्लेन का नाम था कनिष्क, जिसमें तीन सौ उनतीस भारतीय सवार थे और इसमें बम विस्फोट कराया गया, जिससे सभी तीन सौ उनतीस भारतीयों की जान चली गई। यह हमला न केवल अपनी मांगों के समर्थन में था, बल्कि देश की सुरक्षा के लिए एक बहुत बड़ा खतरा था।
और इसके बाद फिर अक्टूबर में इंदिरा गांधी के दो बॉडीगार्ड जो कि खालिस्तानी मांग का समर्थन करते थे, खालिस्तान का समर्थन करते थे, उन्होंने गोलियों से भूनकर सिटिंग प्राइम मिनिस्टर की हत्या कर दी। और ये वर्ल्ड हिस्ट्री में शायद ही ऐसा कभी हुआ हो जब किसी सिटिंग प्राइम मिनिस्टर की हत्या उन्हीं के बॉडीगार्ड्स के द्वारा कर दी जाए। इस तरह इन्हीं दो घटनाओं ने इस आंदोलन को आतंकवाद के रूप में बना दिया। यानी अब जो खालिस्तानी आंदोलन था, अब वो खालिस्तानी आतंकवाद के तौर पर देखा जा रहा है। अब खालिस्तान के मुद्दे पर कनाडा की भी बात कर लेते हैं। कनाडा और भारत के रिश्तों की शुरुआत कनाडा की तीखी बयानबाजी से होती है, जब 1948 में पहली बार कनाडा ने कश्मीर के मुद्दे पर जनमत संग्रह कराने के मत का समर्थन किया और उन्होंने कहा कि अगर कश्मीर के लोग पाकिस्तान में जाना चाहें तो कश्मीर को पाकिस्तान को दे देना चाहिए। इस तरह की बयानबाजी की भारत सरकार ने कड़ी निंदा भी की थी। इसके बाद 1980 के दशक में जब इंडिया में ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया जा रहा था, जब खालिस्तानी उग्रवाद को रोकने में भारत सरकार ऑपरेशन चला रही थी, तब भी तलविंदर सिंह चौहान, जगजीत सिंह चौहान जैसे कई खूंखार खालिस्तानी आतंकवादियों को कनाडा ने ही शरण दी थी। और इसी का नतीजा था जब वो 1985 में इंडियन एयरलाइंस के विमान कनिष्क पे खालिस्तानी आतंकियों ने हमला किया, बम विस्फोट किया और उसमें तीन सौ उनतीस भारतीयों की जान गई। और कनाडा के द्वारा खालिस्तान को जो सपोर्ट किया जा रहा था इंटरनली, इनडायरेक्टली, उसके पीछे का लॉजिक यही था कि कनाडा अमेरिका को सपोर्ट कर रहा था कोल्ड वार में, और चूंकि चूंकि उस समय पाकिस्तान को अमेरिका और पश्चिमी देशों के द्वारा सपोर्ट किया जा रहा था, यही रीजन था कि भारत रूस के साथ था उस कोल्ड वार में, एक वैचारिक जो मतभेद चल रहा था, और उसी का कारण था कि खालिस्तान के मुद्दे पर अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और कई देश, यहाँ तक कि कनाडा भी उसमें एक था जो खालिस्तान की मांग का सपोर्ट कर रहा था। अमेरिका के द्वारा खालिस्तानियों के समर्थन का मैं आपको एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल देना चाहूंगा। जब 1971 में अमेरिका के प्रमुख अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स ने अपने फ्रंट पेज पर खालिस्तानी झंडे के साथ जगजीत सिंह चौहान का पोस्टर छापा और उसमें लिखा गया कि खालिस्तान राज्य के लिए जगजीत सिंह चौहान की सारी जो बातें थी उसको दिखाया गया कि कैसे खालिस्तान जरूरी है सिख समुदाय के लिए, और इसके लिए जो फंडिंग की गई एडवर्टीजमेंट के लिए उसे आईएसआई ने फंड किया और यह खुलासा एनआईए ने अपनी जांच रिपोर्ट में किया। तो आप इसे देख सकते हो कि अमेरिका भी इनडायरेक्ट सपोर्ट कर रहा था खालिस्तान की मांग को। इसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब भारत ने अपना परमाणु परीक्षण किया तो सबसे पहले कनाडा की ही प्रतिक्रिया आई और उसने अपने उच्चायुक्त को इंडिया से वापस बुला लिया। अमेरिका ने भी इसकी तीखी प्रतिक्रिया दी और कई पश्चिमी देशों ने भारत पर प्रतिबंध लगाने की बात की और उसी दौरान खालिस्तान की जो मांग थी उसे पश्चिमी देशों के द्वारा बढ़ावा दिया जा रहा था। खालिस्तान को समर्थन देने की पश्चिमी देशों की बात करें तो इसमें ब्रिटेन सबसे आगे था। आजादी के बाद जब खालिस्तान समर्थक चरण सिंह पंछी ब्रिटेन गया तो उसने वहां पर सिख होम रूल मूवमेंट की स्थापना की और उसने वहां पर इस मूवमेंट के नाम पर कई खालिस्तानी समर्थकों की टीम इकट्ठा की और उसने वहां से खालिस्तानी मूवमेंट को आगे बढ़ाया और इस तरह से ब्रिटेन भी खालिस्तान को इनडायरेक्ट सपोर्ट करने में पीछे नहीं था। अब मैं आपको ब्रिटेन, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा के द्वारा खालिस्तानी मांगों के समर्थन का एग्जाम्पल देना चाहता हूं। मार्च 2023 में ब्रिटेन की घटना है, जब भारतीय उच्चायोग से भारतीय तिरंगे झंडे को हटा दिया गया, वहाँ पर खालिस्तानी झंडा लगाया गया, खालिस्तानियों के द्वारा वहाँ पर विरोध प्रदर्शन किए गए, उस पर जो ब्रिटेन की सरकार है उसने कोई भी बयान नहीं दिया, उस पर कोई भी प्रतिक्रिया नहीं आई। और इसके जवाब में भारत ने ब्रिटिश उच्चायोग जो कि दिल्ली में है उसके बाहर जो सुरक्षा दी गई थी उनको, उसे हटा दिया। और केवल यही रियलाइज कराने के लिए कि अगर आप हमारे उच्चायोग की सुरक्षा नहीं करते हैं तो हम भी आपकी सुरक्षा की कोई गारंटी नहीं दे सकते हैं। और इसके बाद अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में भारतीय वाणिज्य दूतावास के बाहर खालिस्तानियों के द्वारा काले झंडे लगाए गए, खालिस्तानियों के द्वारा भारतीय झंडे को हटाया गया, वहां पर आगजनी की घटना की गई और वहां पर कई दिनों तक विरोध प्रदर्शन चलते रहे। इसके बाद जो अगली खालिस्तानी घटना थी वो ऑस्ट्रेलिया से आई, जब तीन हिंदू मंदिरों जिसमें स्वामी नारायण, विष्णु शिव मंदिर और इस्कॉन टेम्पल के बाहर हिंदू विरोधी नारे लिखे गए, भारत विरोधी स्लोगन का इस्तेमाल किया गया। ऑस्ट्रेलिया की तो घटना इंडियन प्राइम मिनिस्टर की ऑस्ट्रेलिया विजिट के जस्ट पहले की है, मई 2023 की। इस तरह आप देख सकते हो कि 1980 के दशक में जो खालिस्तानी मांगों का समर्थन किया जा रहा था वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा, उसका ये जो रिजल्ट है ना वो अब आ रहा है, ये तब नहीं आया था, ये अब आ रहा है। और इसके साथ ही आपने कनाडा का भी एग्जाम्पल देखा, कैसे जस्टिन ट्रूडो ने अपनी पार्लियामेंट में बिना किसी लॉजिक के, बिना किसी सबूत के ये कह दिया कि जो जून में खालिस्तानी आतंकी निज्जर की जो हत्या हुई थी उसको भारत ने करवाया, और जबकि इसके समर्थन में उनके पास कोई भी तर्क नहीं है, कोई भी सबूत नहीं है। लेकिन वर्तमान समय की जो स्थिति है उसमें अमेरिका, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया भारत के पक्ष में है, खालिस्तानी मांगों को, मांगों की अब निंदा कर रहे हैं। लेकिन जो ये इंसिडेंट हुए हैं 2023 में खालिस्तानी मांगों को लेकर, ये 1980 में जब आप सपोर्ट कर रहे थे, जब अमेरिका, ब्रिटेन और फ्रांस जैसे देश खालिस्तान की मांग का समर्थन कर रहे थे, उसका रिजल्ट है ये अब निकल के आ रहा है। हालांकि अब अमेरिका, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया जैसे देश भारत के साथ खुलकर खड़े हैं, वो खालिस्तान की मांग की निंदा भी करते हैं, लेकिन ये पहले का परिणाम है। और कनाडा जो कर रहा है, कनाडा तो कभी भी भारत का सपोर्ट नहीं किया है खालिस्तान के मुद्दे पर, उसने तो कश्मीर के भी मुद्दे पर भारत का विरोध किया है, उसने तो खालिस्तान के कई सारे आतंकवादियों जैसे तलविंदर सिंह चौहान हो, जगजीत सिंह चौहान हो, इनको 1980 के दशक में ही सपोर्ट कर रहा था। और अब भी खालिस्तानी मांगों का सबसे बड़ा गढ़ कनाडा में ही है। और मैं आपको बता दूं कि कनाडा में 5 लाख से ज्यादा सिख समुदाय रहता है, लेकिन लेस देन 1% ही खालिस्तानी मांगों को सपोर्ट करते हैं। तो ये कुछ चंद लोग हैं खालिस्तानी आतंकवाद को जो बढ़ावा दे रहे हैं, गिने चुने लोग हैं। यहाँ की इंडिया में रहने वाली जो सिख समुदाय है वो भी 1% से कम ही जो है सपोर्ट करते हैं खालिस्तानी मांगों को। तो धन्यवाद दोस्तों, आपने इस वीडियो को देखा, आपने अपना समय दिया। दोस्तों इस वीडियो को बनाने के लिए हमें रिसर्च करनी पड़ती है, क्योंकि मेरे कंटेंट में एक लॉजिक रहता है, फैक्ट रहता है, डेटा रहता है, तो इसके लिए मुझे रिसर्च करनी पड़ती है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.